Hello student, welcome back to sociology classes, sociology first paper, BA part second year. Today our topic is efforts of government for the development of OBC. Okay, अन्य पिछड़े वर्गों के विकास के लिए सरकार के प्रयत्न। क्या है? अन्य पिछड़े वर्गों के विकास के लिए सरकार के प्रयत्न। ओके, पिछड़ा वर्ग आपको पहले भी बताया गया है कि पिछड़ा वर्ग क्या होता है। पिछड़ा वर्ग सामान्य शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि सवर्ण जातियों तथा अनुसूचित जातियों के बीच जो अन्य जातियां विकास के अवसरों से वंचित होती हैं, ओके, उन्हीं को हम पिछड़ा वर्ग अथ, अथवा अन्य पिछड़े वर्ग O.B.C कहते हैं। ओके, तो पिछड़ा वर्ग क्या होता है कि सवर्ण जातियों तथा अनुसूचित जातियों के बीच जो अन्य जातियां विकास के अवसरों से वंचित रहीं उन्हीं को हम पिछड़ा वर्ग अथवा अन्य पिछड़े वर्ग O.B.C कहते हैं। Okay, now we would know about the efforts of government for the development of OBC. Okay, पिछड़े वर्ग को आरक्षण देने तथा संविधान के अनुच्छेद 16 के अनुसार अन्य पिछड़े वर्गों की सूचियां बनाने से संबंधित सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के आधार पर सरकार ने अनेक ऐसे प्रयत्न किए जिनकी सहायता से इन वर्गों का समुचित विकास किया जा सके। इन प्रयासों को संक्षेप में निम्नांकित रूप से समझा जा सकता है। ओके, क्या बताया है कि पिछड़े वर्गों को आरक्षण देने तथा संविधान के अनुच्छेद 16 के अनुसार पिछड़े वर्गों की सूचियां बनाने से संबंधित सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के आधार पर सरकार ने, गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्रयत्न किए हैं जिनकी सहायता से इन वर्गों का समुचित विकास किया जा सकता है। इन प्रयासों को संक्षेप में निम्नांकित रूप से हम समझेंगे। फर्स्ट क्या है हमारा? फर्स्ट पॉइंट है हमारा सेवाओं में आरक्षण तथा अन्य सुविधाएं। Okay, reservation in service and other facilities. सेवाओं में आरक्षण तथा अन्य सुविधाएं। सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के अनुसार सरकार ने सभी सेवाओं में अन्य पिछड़े वर्गों के लिए 27% स्थान आरक्षित करने के साथ ही भारत की सभी राज्य सरकारों को यह निर्देश दिया कि प्रत्येक राज्य सरकार अपने अपने क्षेत्र में उन जाति समूहों की सूचियां तैयार करें जो मंडल आयोग द्वारा सुझाए गए मानदंडों के अनुसार अन्य पिछड़े वर्ग के अंतर्गत आते हैं। सन 2001-2 में केंद्र सरकार द्वारा दिए गए इस आदेश का पालन करते हुए विभिन्न राज्यों में इस समय तक 2268 पिछड़ी जातियों का तथा समुदाय को अन्य पिछड़े वर्गों की सूची में सम्मिलित किया जा चुका है। अनुसूचित जातियाँ तथा अनुसूचित जनजातियों की तरह अब अन्य पिछड़े वर्गों के प्रत्याशियों को भी लिखित परीक्षा तथा साक्षात्कार देने के लिए आयु सीमा से छूट देने का प्रावधान किया गया है। ओके, सेकंड पॉइंट है आपका राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग वित्त तथा विकास निगम की स्थापना, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं establishment of national backward classes finance and development corporation. Okay, first क्या है हमारा? सेवाओं में आरक्षण तथा अन्य सुविधाएँ। सेकंड है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग वित्त तथा विकास निगम की स्थापना। थर्ड है परीक्षा पूर्व कोचिंग एंड फोर्थ लड़के तथा लड़कियों के लिए छात्रावास। फिफ्थ है मैट्रिक पूर्व छात्रवृत्ति एंड सिक्स है मैट्रिक से ऊपर बच्चों को छात्रवृत्तियाँ एंड सेवन है आपका स्वयंसेवी संगठनों को सहायता। ओके, सेकंड पॉइंट है आपका राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग वित्त तथा विकास निगम की स्थापना, establishment of national backward classes finance and development corporation. Okay, सरकार द्वारा इस निगम की स्थापना सन 1992 में ही कर दी गई थी। इसका उद्देश्य गरीबी की सीमा रेखा से नीचे के अन्य पिछड़े वर्गों को रियायती दर पर ऋण की सुविधाएँ उपलब्ध कराना है। ओके, ग्रामीण क्षेत्रों में अन्य पिछड़े वर्गों के निर्धन लोगों को चालीस हजार रुपये तथा नगरीय क्षेत्रों में पचपन हजार रुपये तक का ऋण देने की व्यवस्था की गई। सन 2003 एंड 2004 में इस निगम के द्वारा लाभार्थियों के लिए कुल आठ सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए के ऋण वितरित किए गए। अन्य पिछड़े वर्गों में गरीबी की सीमा रेखा से नीचे की स्त्रियों के लिए स्वर्णिमा नाम से निगम द्वारा एक नई योजना आरंभ की गई। इसके अंतर्गत केवल चार परसेंट वार्षिक के ब्याज पर उन्हें अपने आर्थिक विकास के लिए पचास हजार रुपये तक का ऋण देने का प्रावधान किया गया। ओके, अब नेक्स्ट है आपका परीक्षा पूर्व कोचिंग। परीक्षा पूर्व कोचिंग, प्री एग्जाम कोचिंग। अन्य पिछड़े वर्गों के प्रत्याशियों को प्रवेश परीक्षा प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयारी करने के लिए उन युवकों को निःशुल्क कोचिंग देने की व्यवस्था की गई। अच्छा, पिछड़े वर्गों में जो भी स्टूडेंट थे जो अपनी फीस अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे या फिर जो अच्छे से आ, मतलब अलग से ट्यूशन नहीं ले पा रहे थे, आ, तो उनको कोचिंग कैसे बिल्कुल फ्री देने की व्यवस्था भी गवर्नमेंट ने की। जिनके माता पिता की, जिनके पेरेंट्स की जो आ, मतलब वार्षिक आय है, ओके, वो अगर एक लाख रुपए से कम है, अगर उनकी वार्षिक आय मतलब ईयरली इनकम जो है उनकी अगर वन लाख से भी कम है तो वर्तमान की इस तरह की कोचिंग देने की, वर्तमान में इस तरह की कोचिंग देने वाले थर्टी टू इस तरह के संगठन हैं जो सरकार द्वारा आर्थिक सहायता प्रदान की जा रही है। मतलब सरकार के द्वारा आर्थिक सहायता प्रदान की जा रही है ऐसे बच्चों के लिए जो कि अपनी फ़ीस अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं और उनको निःशुल्क कोचिंग देने की व्यवस्था की गई है। ओके, अब नेक्स्ट है लड़के लड़कियों के लिए छात्रावास। लड़के लड़कियों के लिए छात्रावास। Okay, hostel for boys and girls. जिन राज्यों में अन्य पिछड़े वर्गों की जनसंख्या काफ़ी अधिक होने के बाद भी वहाँ उनके लिए छात्रावासों की कमी है। ओके, वहाँ सरकार द्वारा लड़के लड़कियों के लिए अलग अलग छात्रावास बनाने के लिए आर्थिक सहायता देने का भी प्रावधान किया गया। यह व्यवस्था की गई कि माध्यमिक कॉलेज तथा विश्वविद्यालय के स्तर के लिए भी विद्यार्थियों के लिए अलग अलग छात्रावास बनाए जाएँगे। ऐसे छात्रावास में कम से कम एक तिहाई छात्रावास लड़कियों के लिए होंगे और छात्रावासों के निर्माण के लिए केंद्र सरकार द्वारा राज्य सरकारों को कुल व्यय का आधा हिस्सा अनुदान के रूप में दिया जाता है। ओके, तो अग, मतलब हॉस्टल का भी, हॉस्टल की व्यवस्था भी किसने की है? गवर्नमेंट ने की है। So this is the efforts of the government for the development of the OBC. And next है आपका मैट्रिक पूर्व छात्रवृत्ति, pre matric scholarship. Okay, pre matric scholarship अन्य पिछड़े वर्गों में जिन व्यक्तियों की वार्षिक आय फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड रुपये से अधिक नहीं है, उनके बच्चे को ये छात्रवृत्ति कक्षा एक से दस तक के लिए सभी गैर छात्रावासी विद्यार्थियों तथा छात्र कक्षा दो से कक्षा दस तक के छात्रावास में रहने वाले विद्यार्थियों को देने का प्रावधान है। ओके, छात्रवृत्ति उन्हीं बच्चों को मिलती है सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से अध्ययन करते हैं और 2003 एंड 4 के अंतर्गत इस योजना ने कम से कम 15.95 लाख से भी अधिक बच्चों को लाभ प्राप्त हुआ है। तो जिन व्यक्तियों की आय जो है चौवालीस हज़ार पाँच सौ रुपये से ज़्यादा नहीं है, उनके बच्चों को स्कॉलरशिप भी दी जा रही है, ठीक है? फ़र्स्ट से लेकर टेंथ तक के जो भी स्टूडेंट्स हैं और उसके बाद में कक्षा दो से कक्षा दस तक के छात्रावास में रहने वाले जो विद्यार्थी हैं, उनको भी स्कॉलरशिप दी जा रही है। छात्रवृत्ति उन्हीं बच्चों को मिलती है जो गवर्नमेंट द्वारा मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूशन से अगर वो स्टडी करते हैं तो 2003 एंड 4 के अंतर्गत इस योजना ने 15.95 लाख से भी अधिक बच्चों को लाभ दिया। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट है मैट्रिक से ऊपर के बच्चों की छात्रवृत्ति है।
Scholarship to the children above matriculation अन्य पिछड़े वर्गों से संबंधित जो बच्चे मैट्रिक हैं या माध्यमिक स्तर के बाद भी शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं, ओके, जो मतलब आगे पढ़ना चाहते हैं, उनके लिए भी सरकार ने स्कॉलरशिप का प्रावधान किया है, उन्हें भी स्कॉलरशिप दी जाती है। ऐसी छात्रवृत्ति केवल उन्हीं बच्चों को मिलती है जिनके माता पिता की वार्षिक आय कितनी है, चौवालीस हज़ार पाँच सौ रुपये से ज़्यादा नहीं है। और इन छात्रवृत्ति पर होने वाला पूर्व जो पूरा व्यय केंद्र है वो सरकार द्वारा ही दिया जाता है। सन 2003-4 लगभग टू टू पॉइंट थर्टी फोर लैक्स विद्यार्थियों को इस सुविधा के अंतर्गत लाभ प्राप्त हुआ। ओके, अब नेक्स्ट है स्वयंसेवी संगठनों को सहायता। Support to the voluntary organisation, support to the voluntary organisation. सरकार द्वारा ऐसे स्वयंसेवी संगठनों को आर्थिक सहायता भी प्रदान की जाती है जो अन्य पिछड़े वर्गों को लाभप्रद व्यवसाय देने के उद्देश्य से उनके शैक्षिक और सामाजिक आर्थिक विकास में रुचि लेते हैं। स्वयंसेवी संगठन द्वारा किए जाने वाले कार्यों की प्रकृति के आधार पर उन्हें दी जाने वाली जो आर्थिक सहायता की राशि है वो भी निर्धारित कर दी जाती है। ऐसी आर्थिक सहायता का 90 परसेंट व्यय केंद्र सरकार द्वारा तथा शेष 10 परसेंट व्यय राज्य सरकार द्वारा किया जाता है। स्वयंसेवी संगठन द्वारा सन 2003 एंड 2004 में इस तरह की कम से कम टू टू हंड्रेड ट्वेल्व परियोजनाएँ आरंभ की गई हैं, जिनके लिए सरकार द्वारा टेन पॉइंट ट्वेंटी करोड़ रुपया अनुदान के रूप में दिया गया। ओके, तो शैक्षिक और सामाजिक आर्थिक विकास में जो रुचि लेते हैं और ये जो संगठन द्वारा मतलब कार्यों की प्रकृति के आधार पर जो आर्थिक सहायता दी जाती है, आर्थिक सहायता की जो राशि निर्धारित करी गई है, तो आर्थिक सहायता का 90 परसेंट व्यय जो है केंद्र सरकार द्वारा और शेष 10 परसेंट जो है वो राज्य सरकार द्वारा किया जाता है। ओके, तो स्वयंसेवी संगठन द्वारा 2003-2004 में इस तरह की 212 कम से कम परियोजनाएँ शुरू कर दी गई हैं। कितनी? 212 परियोजनाएँ, और जिनके लिए सरकार ने कम से कम 10.20 करोड़ रुपए अनुदान के रूप में दिया है। कितना दिया है? 10.20 करोड़ रुपया अनुदान के रूप में दिया गया। ओके, अब नेक्स्ट कंक्लूजन, निष्कर्ष। इन सभी प्रयत्नों से स्पष्ट होता है कि सरकार की वर्तमान नीति अन्य पिछड़े वर्गों के सामाजिक, आर्थिक तथा शैक्षणिक विकास के लिए, ओके, सामाजिक, सोशल, आर्थिक, इकोनॉमिक, शैक्षणिक, एजुकेशनल डेवलपमेंट के लिए उन योजनाओं को कार्यान्वित करना है जिससे उनके विकास में आने वाली बाधाओं को दूर किया जा सके।
ओके, तो this is the all efforts of government for the development of O.B.C. तो क्या क्या एफर्ट्स बताए थे? फर्स्ट क्या है? Reservation in service and other facilities. Second, establishment of national backward classes finance and development corporation. And third, pre exam coaching. Fourth, hostel for boys and girls. And fifth है pre matric scholarship. And six, scholarship to children above matriculation. And seven, support to the voluntary organisation. Okay, so this is the all efforts of government for the development of O.B.C. Thank you for watching my YouTube channel. And next chapter 5 start होगा हमारा नेक्स्ट टर्न पर। Okay, thank you.